हेलो स्टूडेंट्स, ये 2016 में पूछा गया एक क्वेश्चन है, सेट टू में आया था दो मार्क्स के लिए। तो एक बार ही हम स्टेटमेंट देखते हैं कि क्या है। So question says the width of physical address on a machine is 40 bits. The width of tag field in a 512 KB 8 way set associative cache is dash bits. Okay, तो यहां पे आपसे पूछा गया है कि इस मेमोरी सिस्टम के लिए टैग फील्ड में कितनी बिट्स होंगी। सबसे पहले तो आपको ये पता होना जरूरी है कि eight sorry K way set associative cache memory में फिजिकल एड्रेस कैसे डिवाइड किया जाता है। तो फिजिकल एड्रेस की पार्टीशन होती है tag bits, set number bits और सेट बिट्स भी कहते हैं, एंड ब्लॉक ऑफसेट। यानी कि फिजिकल एड्रेस को यहां पे आप तीन पार्ट्स में डिवाइड करोगे। अब ना तो आपको ब्लॉक का साइज पता है, यानी कि ब्लॉक ऑफसेट भी नहीं निकाल सकते। टैग आपसे पूछा गया, अब क्योंकि ब्लॉक या लाइन का साइज नहीं पता, इसी वजह से आप नंबर ऑफ लाइंस भी नहीं निकाल सकते, विच ऑब्वियसली मींस कि आप सेट नंबर भी नहीं पता कर सकते। यानी कि ये दोनों आप निकाल नहीं सकते और ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। बट फिर भी इस क्वेश्चन को बड़ी आसानी से सॉल्व किया जा सकता है, क्योंकि भले ही आप इन्हें अलग-अलग नहीं निकाल सकते, बट फिर भी आप ये पूरा पार्ट निकाल सकते हो कि यहां से यहां तक कितने बिट्स हो गए। ओके, तो अब पहली चीज आप नोट करो कि क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन है फिजिकल एड्रेसेस 40 बिट्स, यानी कि यहां से लेके यहां तक टोटल है 40 बिट। ओके, तो आप ऐसा करो कि आप इसे अज्यूम कर लो इतना पार्ट एक्स बिट्स का है। ओके, ऐसा क्यों, वो मैं एक्सप्लेन करता हूं यहां पे। देखो, एक इस क्वेश्चन को अभी थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, हम इस फॉर्मूला को समझते हैं। अगर आपको ये फॉर्मूला आता है वेल एंड गुड, आप इस पार्ट को स्किप कर सकते हो, नहीं आता तो इसे समझो। देखो, मान लो कि ये कोई एक कैश है, कैश में मैं कह रहा हूं cache size is equal to two power S, जहां पे एस है number of bits in set field, into two power B, जहां पे बी है number of bits in block offset, यानी कि two power S plus two power B into K. K क्या है? K way set associative, eight way में के की वैल्यू होगी एट। ये होगा कैश साइज के इक्वल। कैसे? देखो, टू पावर बी क्या होगा? एक ब्लॉक का साइज होगा, क्योंकि अगर ब्लॉक ऑफसेट में बी बिट्स हैं तो एक ब्लॉक टू पावर बी वर्ड्स का हो जाएगा। ओके, तो ये है एक ब्लॉक का साइज, यानी कि ये जो मैंने हाईलाइट करके दिखाया इस, इसे हम एक ब्लॉक कहते हैं या एक लाइन कहते हैं। अब इनटू के करने से क्या होगा? के होता है number of blocks पर सेट। अगर मैं एक ब्लॉक के साइज को number of blocks पर सेट से मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे ये पता चल जाएगा कि एक सेट का कितना साइज है। ओके, यानी कि इतना जो पार्ट आया ये है साइज ऑफ वन सेट। अब उसे हमने मल्टीप्लाई कर दिया नंबर ऑफ सेट से, size of one set into number of sets, obviously size of cache ही तो आएगा, वही लिखा हुआ है। ओके, अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखो इतना पार्ट हमने मान लिया x, तो two power s into two power b बन जाएगा two power s plus b into k, यानी कि इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं। अब आप देखो ये है s और ये है b, s प्लस b हमने ऑलरेडी अज्यूम कर रखा है x। ओके, तो हम ऐसा भी तो लिख सकते हैं कि two power x into k is equal to five one two K B, है ना। कैश साइज है फाइव वन टू के बी और ये इसके इक्वल है। ओके, के की वैल्यू आपको गिवन है क्वेश्चन में आठ, उसे भी सब्स्टिट्यूट कर दो। आठ को आप लिख सकते हो two raise to the power three, तो ये हमने लिख दिया आठ। ओके, अब देखो two raise to the power x plus three is equal to two raise to the power five one two K B means nineteen. Okay, यहां से आपको मिला x plus three is equal to nineteen, यानी कि x आ गया सिक्सटीन बिट्स का। तो अब आपको पता है कि इतनी जो वैल्यू है, सॉरी इतनी लेंथ वो सिक्सटीन बिट्स की है, मतलब set number plus block offset ये सोलह बिट्स की जगह ले रहा है। अब बच गया टैग, फोर्टी में से माइनस कर दो सिक्सटीन यानी कि ट्वेंटी फोर, वो होंगी टैग के bits. So tag here is twenty four bits which is also your answer.